असलाम अलेकुम डियर स्टूडेंट्स मैं डॉक्टर हाफिद रिफीक ते मैं तानु आपने यूट्यूब चैनल वर्चोलिक पे खुशान देख कहना है लेसन तो पुझाबी एंड स्पीक इंग्लिश देख नमे लेक्चर देनाल में आज फिर हाजर हो रहे हैं ते आओ शुरू करने हैं ते आओ आज दा लेक्चर शुरू करने हैं लिसन तो पुझाबी एंड स्पीक इंग्लिश दे सिल्सले दा आज जैसी दूसरा लेक्चर या दूसरा सबग डिसकस करांगे ते लिसन टू पुझाबी एंड स्पीक इंग्लिश दा मतलब है के पुझाबी सुनो ते अंग्रेजी बोलो एस जगा ते लिखे है के वोच इना सीक्विंस एदा मतलब है के मेरे जड़े लेक्चर है तुसी तर्टीब देनाल सुनने हैं ऐनी के जितों मर्दी तुसी सुनो समझते तानू आ जाएगी लेकिन है ते बेतरी हो सुरुच आएगी के अगर तुसी एक सीक्विंस से नाल एक तर्टीब देनाल अगर तुसी लेक्चर नो सुनोंगे कि आज़ जाशी की डिसकास करांगे ति एदे पार देखने कि आज़ जासी डिसकास करांगे क्ए कोई पूsmяни बीज़ निघ्विज या नी जबन है और किस चीज ते मुछिश्ग ल कहले हैं आसी देखांगे language दे विछ की हन्टा है? Language देबिचे sentence हन्धेरे है. Sentence मतलब जुमला. जुदो है एसी अपनी कल किसे दूसरे बन्दे तक पचानी हनोगी है. आसी sentence भोल ले adult yeah, जुमला भोल ले. Sentence की हन्दा है? Sentence मिछ दे वोर्ड्स. words केंदेने अलफाज में के अजी लफजा नो इकठा करिये ते ओ sentence बांदेने ते sentence दे ना language बांदीये ते words दे ना की उन्दा है words जड़े बांदेने ओ letters दे ना बांदेने अनो उर्दू दे वीचे हरूफे तहजी केंदेने ते पंजाबी दे वीचे हरफ कहने के हरफा ना मिलके अलफाज बांदेने ते अलफाज जड़ेने वापस ना मिलके ते जुमले या sentence बनादेने ते sentence देना language बांदीये या जबान बांदीये ते असी जड़ी जबान सिखन जा रहे हैं उस language नो जिस ना कि मैं एक sentence लिख Chiya है अज्य ते शुरू है मैं सुर्फ दसना चाना कि sentence किस तरह दा होंदा है लिखिया है डिस इज जबांग दिस इज मतलब हेंदा है ए इस दा मतलब हेंदा है है यदा मतलब świat ते बांग दा मतलब थैला एक एक वर्ड एक एक वर्ड एक वर्ड एक एक वर्ड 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 एक वर् एक मतलब है कोई भी जड़ी लैंग्विज ऑदा अगाज की तो इन दा लैटर्स को या नी हर फांतो हरफ मिलके वर्ड्स बना देने या लफजा तो मिलके संटेंस मां देने ते sentence जड़े नो language नो बना देने एदा मतलब है कि असी जदों ही गल करने किसे भी language देवे तो उसी sentence बोलने है ते असी किसे language दा इस्तमाल क्यूं करने है ऐस वज़ा करके कि असी अपनी गल दूसरे तक पहुचाना चाहने है ते जड़ा साड़ा मतलब है अगर किसे तक पहुचे गा तो वो sentence दी मद्ध देना ली पहुचे गा ते असी next discuss करने है कि कोई वी जड़ी जड़ी जबान है ओदे जड़े हरफ ने उनना हरफां दा सेट जड़ाना वो उस लेंग्विज नो बना रहा ते इंगलिस ते जड़े हरूफ ने या हरफ ने उननों alphabet कहने हैं के alphabet दे बारे सी पढ़ना चाहने उनना दी शकल की हो जाई ये ओ दे बारे सी discuss करने है ते ओ दो तरह लिखे जाने ने पहली तरह दे जड़ेने उननों की कहने ने capital letters और अपर लैटर और अपर केसिस मैं ना जे बस वैसे पढ़ देता है लेकिन जो सी सिख जावांगे ते फिर असी नों देखांगे यह लिखे है capital letters यानी वड़े हरफ या अपर केसिस भी उनन कहना है जड़े कंप्यूटर दी तालीम देंदेने या कंप्यूटर पार्ट देने ते ओ वड़े लफजा नों अपर केसिस भी कहन देने या नों आम जबान दे विच्छ या पजाबी विच्छ वड या लेटर रहे हो है यह कंदेने बी सी डी ए एफ जी एच एनों लों की एच कहन देने तो इसी एच नहीं कहना उसी एनों एच कहना है आए एनों आई कहलेने आई नहीं कहना तुसी आए कहना है ताकि आसी कोशिश करागे जिसना ब्रिटिश या अमेरिकन बोल सकते इस वडियु मत विच बिल्कु उसरह दी थे नहीं बोल सकते लेकिन बाद लोग कोशिश करके बोल लें देने ते एच एफ एगा आए एगा ये फिर है के ए बी सी डी एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू एनू लोग कई क्यों कहने ने क्यों नहीं तुसी एनू कहना तुसी एनू क्यू कहना जिस राखे ब्रिटिश या अमेरिकन बोल जें नहीं पाकिस्तान इंडिया साथ एशिया मुल्क ने उना विच लोग नूपी कहने लेकिन जड़े ब्रिटिश ने या अमेरिकन वेनू फी कहने लेकिन शुरू शुरू दे विचे से नूपी ही कमांगे जिदो वसी अच्छी तरह सिख जाओंगे फिर अपने इंगलिश नू स्टा वी डबल्यू एक्स वाई जड एनू जी वी कहने लेकिन दे एन दी तदा जड़ी है टूटी सिक्स है दा मतलब है कि इंगलिश तबान दा अगाज आसी कर रहे हैं शुरूात कर रहे हैं ते ओदे जड़े हरूफ तहजी या हर्फां दा सेटे या लेटर्ड दा सेटे ओन जड़ी तदा चबी है यह जोड़िया शकला ने एन नो कैपिटल लेटर्स केंदेने या एन नो अपर केसिस केंदेने एसा नो अच्छी तरह एन नो दुरा लेना चाहिए तो सिंवेरी विडियो नो रिवाइंड करके एन उसे एक सब्सक्राइब होन असी दूसरी शकल दे जोड़ी सी ते कंप्यूटर वाले नो डूर केसिस भी केंदेने ते होना असी देखने के एन अदी शकल की खुजी होएगी एन अदी शकल है एगए एगए बी सी डी एफ जी एच आई जे के बिडिश अमेरिकन एन नो के केंदेने लेकिन असी एनो के फिल हाल बोला होंगे लिकिन जो दो सी अधरा से खिटा होंगा फिर असी नो के भी कह सकने है फिर रहागा है एल एल एम एन ओ एपी या फी क्यू और एस टी यू वी डब्लीव एक्स वाई जी या जड़ एन दी तदाद वी छबी है या वही चीज़े लेकिन नो होर स्टाइल ची लिखे है एनो चोटी एबी सी स्मॉल लेडर या लोर कीसिस केंदेने एदा मतलब है कि इंग्लिश लैंग्विज दा हर जड़ा लफज होएगा और एन चबी हरूफ देनाल ही मिलकर बन्या होए लिए उन असी की करना चाने हैं कि एजड़े 26 हरूफ ने इन दी दो सेट बना देने हैं एक सेट नो ची कवांगे वाउल्स ते दूसरे नो सी कवांगे कॉंसोनेंट्स यानि होन ची पढ़न जा रहे हैं वाउल्स एड कॉंसोनेंट्स ते एथे आम तोड़ते लोग वाउल केने टो सेनों ऑनु केना सो स्थी कहना जिसा के बृटरिश याомेरिकन आप बोल देने हैं वाउल ही केला एक लेकिन बहुत सारी हैं गलत गला मी जड़ियां जान परानेशन वी चाओ रही हैं देने लेकिन असी हैं लेक्शर सीरीज देरी हैं बेहतर इंग्लिश नों सिखांगे ते मैं लिख रहे हैं फिर दुबारा सेट जड़े वाउल्स ने उन्हां में रेड़ देनाल जानी सुरुक्षों कीता है ते जड़े पएले एक वाउल जाम ये फिर वी कंसओनान दे फेर एकन सुनेंट है फिर एक वाउल ऊगिया पहले blij fe योपेर कॉंसरेंट कॉंसरेंट आक्ञैक्योवीיע कॉंसरेंट और आहमियत या इंपॉर्टन्स दे रहे हैं कि जड़े वेदी अलवाज बोलने हैं उना दी जड़ी साउंड है उना नो खास तरीके ना अदा करनवास थे वाउल्स जा बड़ा रो ले ते वाउल्स किने ने पांच ने थे बाकी किने ने एकी रह जांगे ते ओ कॉंसोनेंट उना सी छोटी ABC ओदे विच देखने हैं कि वाउल्स ते कॉंसोनेंट किसतरा सामने दरांगे यो फिर वाउल आगया V-Consonant W-Cononant X-Consonant Y-Cononant Z-Consonant ते एनदी तदाव भी छपदी है यानि चोटी A-B-C दे विचे वाउल साम किस्ता नदराँनगे तो कनसोननट किस्ता नदराँनगे आसी पाल लिता है या आसी प्रक्टिस करके भीच नो सि्ख करने कि मैं दुबारा स्लाइड नो किता है कि अगर अलग तो देखिए त्यों कि में सानु नजर आंगे एक कैपिटल लेटर चे पंज वाउल नहीं वह सानु आ कि अगर आपसे जमा करिये थे चब भी बन देने ते वाउल सा बड़ा रोल है लेहाद है थे खास्त वुज़ देने होना सीखी करना चाहने एक बच्चा जा कोई भी शक्स चिछो कोई भी जबान या लैंगविज सीख़ए है तो सब ना पहले चीज़ां देना जड़े ना वो याद करदा या सीख़़ए है जैसी छोटे-छोटे जड़े वर्ड ने या ऑफाज ने उननों पहले सिखांगे एते लिख Tiger III Manager 3 Layer वर्ड्स यानी ईस से अलफाज या वर्ड रिडर सीखांगे जीरे तिन लेटर ते मुझ तो मिलो होंगे यसी किना वर्ड जनु सिख न है Names of Things, Names केण देने नामानु केण देने थिंग्स केण देने चीडानी यानी चीजान देनामानु असी सिख न है जिनादे नाद छोटे चोटे होंगे तिस और विच किस तरह सिखांगे maeünde एप जटस्वीरां अभांगे तैसी कोँआंगे अंग्लिछ कि में लिखने आँ एसी अन्गलिज तक पेलिंग भी देखांगे तै फईर ऐसी उन वड़ी-ई-पी-सी देव लिज तक तरह किस किस रह कारणा है नहीं साड़ी आवाज होनी चाहिए कि साड़ी आवास साड़े कान तक पहुंच सके ते सबना पहले तुस्या देखो यह शक्राले बैग बैग एन वैसरा लिख लिखांगे भी एजी बैग एटीन हरूफ मिलके बंदा तीन लेटर्स मिलके बंदा एथे मैं पहले ल लिखें उनके स्पैलिंग्स जिन्हों उदे जड़े हरूफ ने या लैटर्स ने उनन वसी इंग्लिश ची स्पैलिंग्स करने हैं ते स्पैलिंग्स ही मिलके वर्ड्स बना देने ते कैपिटल देविच का सानु किसरा नदर आएगा कैपिटल लैटर्स बी एजी बैग बीची के नदर आएगा बी एजी बैग एगे तस्वीर जिदों में आएगी ते असी उदे स्पैलिंग यह सरा अलग लग लग लिख सकने और कैपिटल लैटर चे एदा हरफ यह बनेगा बैग चोटी एबीची समय सरा नदर आएगा तैसी तस्वीर तो एग कैपिटल होए है असी यह नहीं करना कि असी एनों पहले अपनी मादरी जबान देविच लेकर जाएए फिर हो तो एदा तरजमा करें तो कोशिचा करेंगे शकल देख दिया यह नहीं आएगा ना वह पुकार यह इंगलिस ते एदे स्पैलिंग ने बी एटी कैपिटल लैटर चे बैट स् नेक्स अब तुसी है देखो है बैड एज़े स्पैलिंग की होंगे बी इडी बैड ते हर लफ्स के तरह लिखांगे कैपिटल चे बी इडी बैड स्मॉल लैटर चे लिखांगे बी इडी बैड ते एज जिते वी सा अनुशकल नजर आवे यह दुना मिल दे जो लिए असी डालके लिखे है दी वज़ाए के मैं स्पैलिंग शो कर रहे हैं लेकिन अगर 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 से यह नूँ मिलाद हमांगे ते एक लफ्स बान जाएगा यह बॉक्स एंज लिखने है कैपिटल दे विच ते स्मॉल लैटर चासरा कैपिटल ते स्मॉल दी की जरूर थे वो दी वज़ाए कि जिदो ही इंग्लिशन वसी लिखने अगर किसी जगह दे बोलें जिते कोई फरक नहीं दोना वी कोई तरह भी बोल सकने हैं लेकिन जिदो सी एनू लिखांगे ते जड़ा किसे भी सेंटेंस ते पहला वर्ड लिखी दाना उदा पहला जड़ा लेटर होएगा वीखै श्राथ यह टोपी है तोपी नूं इंगिलशन नहीं चैप सी एपी कर ढदी इंहीं काभ झा सी एपिन letter चे boy एंजी लिखी था है small letter चे boy एंजी लिखी था है car c-a-r car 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 ऐसा नो बिली नदर आ रही है नो इंगले चे चाट कहां देने c-a-t-cat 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 एंगॉयर्दु चाट कहने ने ती पंजाब चया नूगान कहने ने इंगल्स चैणोड़ कहने ने काओ या काओ और मेत दाएशे स्पेरगमिंख सी ओोडब्यू कहां कःके आशे गंड़ी फिन काओ शिआ टिए यूपी कप सी यूपी अब कि अधिए लुड़ों दे विचे इस्तमाल हों दे नहीं केंदेने नहीं डाइक ते या ऐनू उर्दू चे पांसा भी केंदेने पांसा पलट गया ते पञ्जाबी देविचे नहीं दाना भी कहने ने खेर जाए ते एक तो ज्यादा ऑन्स केंदे। केहने एक उन्हों दाइस काने ने कासी एक उन्हों कहने डाइ डाइ इडाइ एक अूस लँक्शा ज़ें अधे डा değil लो जी ओॉक्शायग डाइई आज असी जड़े त्री लेटर वर्ड्स सिखे ने उननों वसी बगार तस्वीरां दे या बगार पिक्चर देशी देखना चाहना है लिखे थ्री लेटर वर्ड्स लेंट टुडई एनू टू डे नी कहना है इनू टुडई कहना है ऐसी के ओह रूफ जिनना दी तदाद देने थे उनना मिलना ले जड़े बर्स ने या अलफाज ने जड़े वसी सिखे ने ओके रहे ने उदी मैं लिस्टत लिखांगा थ्री लेटर वर्ड्स लें टुड़े जा देखो बी एजी बैग, बी एटी बैट, बी एडी बैड, वी कोई बोई, सी एपी कैप, सी ए आर कार, सी एटी कैट, सी ओ डल्यू काव, सी यू पी कप, डी आई डाई, डी ओजी डॉक, पर ने जितता दाद बारां जड़े या जड़े आज सिखे ने, बैग, बैट, बैट, बैड, बोक्स, बोई, कैप, कार, काट, काव, कप, डाई, था रो, ते आज दे लेसेन ज花 सेस बीसाडह कोई ना कोई एक सेंटेंस और जिनों सी कहने है, दी सेंटेंस ओफ डली कैंगा ऑफ गिव्ग गेजवई हैपिनेस, वर्ग गेजवई हैपिनेस, वर्ग कैंदेने कामने वह घव्ड़ेता है, हैपिनेस के आपिने खुशी नो, ते जिदो कोई काम करना अला हुए ते तानु बड़ी टेंचन होंदी है, परिशानी होंदी है, लेकिन जिदो काम असी कर लिए ते फिर तानु बड़ी खुशी होंदी है, अगर कोई कमरा साफ करना है, या कोई पढ़न लिखन दा काम में, या कोई पैसे दा काम में, या के आजसे साजी स्पोकन इंग्लिश यह ने इंग्लिश बोल चाल जड़ी ओव सिक जामांगे ते फिर मैं इक वरी पढ़ना है वर्क गिव्स हैपिनस ते अज दे लेसन वो सी अज एथे खतम करने है ते एक नमे लेसन देनाल एक नमे सबक देनाल ताड़ी खित्मची फिर हा आज़र होगा है अल्ला हाफीज है उमीद है तानों लेक्चर समझ आया होगा ते अगर पसंद आए ते लाइक करो कोमेंट करो ते शेर करो ते मेरे चैनल नों सब्सक्राइब करो बहुत शुक्ति है